अगर आप कभी कभी कुछ मीठा खाने का मन कर रहा हो, कुछ स्पेशल बनाना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपको आने वाली है बहुत ही ज़्यादा पसंद, बहुत ही फटाफट से बन जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने एक कप के जितना बासमती चावल ले लिया हुआ है। जी हाँ, इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको बासमती चावल ही लेना है, छोटे वाले चावल का इस्तेमाल नहीं करना है। और हमने जो ये चावल लिया है वो हमने इंडिया गेट लिया हुआ है। तो देख सकते हैं ये चावल काफ़ी लंबे होते हैं जब ये कुक होते हैं। तो मेज़रमेंट का आप ध्यान रखिएगा, इसी कटोरी से हम सारे मेज़रमेंट करेंगे। तो अब हम चावल में पानी डाल देते हैं और दो से तीन बार इसे अच्छे से साफ़ कर लेंगे। बहुत ज़्यादा चावलों को रगड़िएगा नहीं जिससे कि ये टूटे ना, क्योंकि ये चावल हमें लंबे ही चाहिए ना इसलिए। तो बस चावल को पानी से काफ़ी अच्छे से साफ़ करेंगे और basant panchami पर पीली चीज़ों का ही भोग लगाया जाता है, वो तो आप सभी जानते हैं। तो इस रेसिपी को भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए अब इसका पानी हमने हटा दिया है, चावल काफ़ी अच्छे से साफ़ हो चुके हैं। तो अब इन चावलों को हम पानी नहीं डालेंगे, सिर्फ इसको धुले हुए चावल हैं तो आधे घंटे के लिए इसको हम ढक देते हैं, जिससे कि ये चावल थोड़े से फूल जाएंगे क्योंकि चावल गीले हैं। तो आधे घंटे हो चुके थे। अब हमने एक कुकर लिया हुआ है, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। नॉर्मल चम्मच से अगर लेंगे तो दो चम्मच के जितना है। थोड़ी से ड्राई फ्रूट हमने लिए हैं, जिसमें हमने सूखा नारियल के स्लाइसेस लिए हैं, थोड़े से काजू और बादाम लिए हैं। बाकी आप इसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे किशमिश है, चिरौंजी है, पिस्ता है, मतलब अखरोट है, बहुत सारे जो भी आपको पसंद हो। तो मैंने सिर्फ ये तीन ही लिया हुआ है। और मसालों के लिए हमने एक चक्रफूल लिया है, चार लौंग, दो इलायची। ये बेसिक मसाले हैं लेकिन ये बहुत ज़रूरी होते हैं इस रेसिपी के लिए। तो घी में इन सारी चीज़ों को डालेंगे और ये कटे हुए ड्राई फ्रूट भी डाल देते हैं और इसको हम थोड़ा सा भून लेते हैं। अगर ये रेसिपी आप थोड़ा सा डिफरेंट देखना चाहते हैं, कुकर में नहीं बनाना चाहते हैं या कढ़ाई में बनाना चाहते हैं ना, तो उसकी भी रेसिपी हमारे चैनल पर अपलोड है। zarda ki recipe हमने पहले भी अपलोड करी हुई है अपने चैनल पर, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। वो थोड़ी सी इससे डिफरेंट है। लेकिन आज हम जो zarda बना रहे हैं ये पीले वाले चावल भी आप इसको बोल सकते हो, वैसे इसको zarda भी बोलते हैं। तो सारी चीज़ें भुनने के बाद अब इसमें जो चावल को हमने रखा था सोख करके, ये चावल डालेंगे और इसको भी ना हम आधे से एक मिनट के लिए इसी घी में थोड़ा सा भून लेंगे। जब ये घी में थोड़ा सा भुन जाता है ना तो बहुत बढ़िया लगता है खाने में। तो basant panchami के लिए ना बहुत सारी रेसिपीज़ भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी, जैसे केसरी हलवा है या फिर बेसन का हलवा है, मतलब पीली चीज़ें, बेसन के लड्डू हैं, बहुत सारी रेसिपीज़ हैं। तो आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं चैनल पर जाकर और रेसिपी को ट्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने चावलों को भून लिया है। अब इसमें बारी आती है पानी डालने की। तो जिस कटोरी से हमने चावल लिया था उसी से यहाँ पर हम पानी डालेंगे। तो एक कटोरी डाल दिया। अब बारी आती है ये आधी कटोरी और, तो आधी कटोरी से थोड़ा कम ही हमने डाला है। अब इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे येलो कलर का।
वैसे जब जर्दे, zarda बनाते हैं ना तो उसमें फूड कलर का इस्तेमाल करके जब बनाते हैं ना तो उसका जो कलर है वो बहुत प्यारा लगता है। अब इसमें डालेंगे चीनी। तो जिससे चावल लिया था सेम उसी कटोरी से हमने चीनी को भी लिया है। ये परफेक्ट रेशियो है और इससे आपका जो मीठा है ना वो एकदम परफेक्ट रहता है, ना कम ना ज़्यादा। अगर कम पसंद हो तो एक दो चम्मच कम डालिएगा, ज़्यादा खाते हो तो एक दो चम्मच ज़्यादा बढ़ा लीजिएगा शुगर की मात्रा। अब इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसका हम ढक्कन लगा देते हैं और एक विसल आने तक इसको हम हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। और जैसे ही एक विसल यानी कि एक सीटी लग जाएगी ना तो गैस की फ्लेम को हम तुरंत धीमा करके और पाँच मिनट के लिए इसको धीमी आंच पर पकाएँगे। इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, एक सीटी हाई फ्लेम पर और उसके बाद लो करके पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाइएगा। बिल्कुल भी आपके चावल जलेंगे नहीं अगर आपने परफेक्ट इसी तरीके से बनाया है। तो अब यहाँ पर प्रेशर ख़त्म हो चुका है, अब हम चेक कर लेते हैं चावलों को। और ये देखिए, चावल एकदम बढ़िया खिले खिले बने हैं, आप देख सकते हैं। और आपको पूरा हम दिखाएँगे चावल में, कुकर में बिल्कुल भी चिपके नहीं हैं ये चावल। और देखिए, जूम भी हमने कर दिया है, ये चावल देख सकते हैं ना, एकदम लंबे लंबे पतले चावल हैं और बहुत सुंदर लगते हैं। और खाने में तो इतना शानदार लगता है ना कि बस एक बार आप बनाकर अपने मेहमानों को खिलाइए, बच्चों या बड़े बुज़ुर्गों को खिलाइए, सच में बहुत तारीफ़ होने वाली है आपकी। अगर आपको ये पसंद है, आपने कभी ट्राई किया है तो फिर आपको टेस्ट तो ज़रूर पता होगा। और ये देखिए कुकर में बिल्कुल भी ये चिपका नहीं है, ये आप देख सकते हैं और कोई भी इसमें पानी भी नहीं है। तो जब इसका प्रेशर ख़त्म हो जाए ना तो उसके बाद भी आपको 10 से 15 मिनट के लिए ढक्कन को खोलना नहीं है, इसे थोड़ा सा ठंडा करना है। उसके बाद ही इसे सर्व कीजिएगा, उससे आपके चावल एकदम अलग अलग रहेंगे। अगर प्रेशर जैसे ही ख़त्म होगा, तुरंत आप इसे सर्व करेंगे ना तो थोड़ा सा ये उतना अच्छा नहीं लगता है। तो देख सकते हैं ना कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर कीजिएगा और ट्राई भी कीजिएगा। कैसी लगे फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। और चावल देखिए बिल्कुल अलग से है ना, कोई बहुत ज़्यादा स्टिकी बिल्कुल नहीं है और ना तो कहीं से ये चावल टूटे हैं। तो चलिए इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। अगर पीली रेसिपी और भी आप देखना चाहते हैं ना तो हमारे चैनल पर पहले से अपलोड है और एक zarda ki recipe हमने पहले भी शेयर करी हुई है। तो हम मिलते हैं नई रेसिपी में।